हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो यहां पर जो है जीएसटी में लेटेस्ट अपडेट को लेकर है। जीएसटी पोर्टल पर दो नई एडवाइजरी जारी की गई है और दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा और शेयर कीजिएगा, वीडियो काफ़ी शॉर्ट में रहने वाला है। मैं डायरेक्ट आपको जीएसटी पोर्टल पर यहाँ पर लेकर चलता हूँ। जीएसटी पोर्टल पर ये दो नई एडवाइजरी आई है। इसमें पहली एडवाइजरी है जीएसटी में जो नया फॉर्म आया है D R C zero three है उसको लेकर है। इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड की थी, आप वीडियो देख सकते हैं कैसे आपको D R C zero three file करना है। पूरा प्रोसीजर मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है, ठीक है। दूसरी जो एडवाइजरी है वो जीएसटी में ई इनवॉइसिंग के लिए है। ई इनवॉइसिंग को यहाँ पर अब ब्लॉक किया जाएगा, एक पर्टिकुलर TIME LIMIT के बाद आप जीएसटी पोर्टल पर ई इनवॉइस नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो पहले पहले एडवाइजरी को यहाँ पर ध्यान से समझिएगा। D R C zero three A क्या है, ये काफ़ी बेनिफिशियल फॉर्म है आपके लिए और आपको इसका यूज भी करना है। ये यहाँ पर जीएसटी पोर्टल पर जो है वो ये रेस्ट्रिक्शंस थी कि जैसे आप अगर कोई भी पेमेंट कर रहे हैं, डिमांड की पेमेंट कर रहे हैं, अगर आप D R C zero three के थ्रू पेमेंट कर देते हैं तो उनकी जो एडजस्टमेंट थी वो इन वाले डिमांड से नहीं होती थी ऑटोमेटिकली। वैसे ही जीएसटी में प्रोसीजर होना चाहिए कि अगर कोई भी स्पेसिफिक डिमांड का एआरएन नंबर है वो किसी भी अलग अलग फॉर्म में निकली हुई हो, लेकिन अगर D R C zero three से उसको लिंक कर दिया जाता तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो सकती थी। लेकिन नहीं, यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपकी कोई भी डिमांड थी, डिमांड जो है D R C zero seven में जैसा किसी भी असेसमेंट ईयर के लिए अगर कोई स्क्रूटनी होती है, स्क्रूटनी के नोटिस आते हैं सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर में नोटिस आते हैं या कोई अदर नोटिस हैं, डिमांड नोटिस हैं, वो कंफर्म हो जाते हैं। जैसे for example D R C zero seven की आपकी डिमांड आ गई, या फिर आपकी D R C zero eight में डिमांड थी, M O B nine, M O B eleven, ये जब गुड्स डिटेन कर लेते हैं उस टाइम पर जो जमा किए जाते हैं, A P L zero four appeal में आप जो है आपके अगेंस्ट में ऑर्डर आ गया तो वहाँ पर डिमांड आ गई। अगर आपने उसको D R C zero three के थ्रू पेमेंट कर दी, ठीक है, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आती थी कि जो पेमेंट है ये यहाँ पर आउटस्टैंडिंग रहती थी आपके जीएसटी पोर्टल पर, पेमेंट टुवर्ड्स डिमांड जो है वो अवेलेबल रहती थी, वो एडजस्टमेंट नहीं होती थी। और ये जो है जो अथॉरिटी थी प्रॉपर ऑफिसर उसको भी कम्युनिकेट नहीं होता था, तो वो काफ़ी बार ऐसा करते थे कि इसके लिए रिकवरी प्रोसीडिंग स्टार्ट कर देते थे। आपने D R C zero three के थ्रू जमा कर दिया तब भी आपके ऊपर रिकवरी की प्रोसीडिंग स्टार्ट हो रही है। इस सिचुएशन को यहाँ पर लीड करने के लिए कि जो डिमांड है वो इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर में अपडेट नहीं हुई है, इसलिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर ये नया फॉर्म लेकर आए हैं D R C zero three है। लेकिन ये D R C zero three A जो है इसका यूज आप तभी कर पाएंगे जब आपने इसको D R C zero three जो original D R C zero three है उसको आपने वॉलेंट्री या अदर्स हेड में पे किया हुआ है। अगर आपने इसको किसी ए आर एन के थ्रू पे किया होगा या मैनुअल में ए आर एन डाल के किया होगा तो वो एडजस्ट हो गया होगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर वॉलेंट्री और जहाँ पर अदर्स का केस है तो उस केस में यहाँ पर जो है एडजस्टमेंट नहीं हो पाई, इसलिए यहाँ पर जीएसटी में D R C zero three A को जीएसटी पोर्टल पर एनेबल किया गया है। जो भी जीएसटी में D R C zero three आपने फाइल करे थे उस ए आर एन के थ्रू आप इसकी लिंकिंग कर पाएंगे इस फॉर्म के थ्रू कि आपका जो ए आर एन है वो सारे ए आर एन से यहाँ पर D R C zero three A में शो करेगा।
तो आपको क्या करना है तो D R C zero three में आपकी चालान की पेमेंट हो रखी है, उसकी एडजस्टमेंट करनी है। Tax payer will require to enter A R N आपको D R C zero three का A R N number mention करना है। उसके बाद यहाँ पर जितने भी लिस्ट में आपके ये डिमांड के ए आर एन होंगे वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। ये जो auto populated D R C zero three में जो भी आपने पेमेंट किया वो ऑटो पॉपुलेटेड आपको शो करेगी, उसकी एडजस्टमेंट आपको कर देनी है। एक बार एडजस्टमेंट हो गई है, ठीक है, उसके बाद जो है जो डिमांड है वो अपडेटेड लाइबिलिटी रजिस्टर में अपडेट हो जाएगा। डिटेल प्रोसेस के लिए यहाँ पर डिटेल एडवाइजरी जारी की गई है, ये पूरी डिटेल प्रोसीजर है। इसी तरीके से मैंने भी यहाँ पर जो है मैंने डायरेक्ट आपको D R C zero three open करके दिखाया है, ठीक है, तो उसमें आपको काफ़ी ईजी रहेगा, आप उसमें देखकर समझ सकते हैं आसानी से। इसके लिए इन्हें, इन्होंने एफ ए क्यूज़ भी यहाँ पर जारी किए हैं और यहाँ पर जो है ये स्पेशल जो सिस्टम किस तरीके से डेवलप किया है उसके लिए भी यहाँ पर इन्होंने लिंक प्रोवाइड किया है। यहाँ पर ये जो एडवाइजरी है उसको भी यहाँ पर इन्होंने लिंक कर दिया है, तो सेम पेज यहाँ पर लिंक किए गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर D R C zero three का आपको यूज करना है, जो भी डिमांड्स आपकी आउटस्टैंडिंग है, मैंने ऑलरेडी उस वीडियो में बताया है, यहाँ पर आपको जाना होता है जो आपके लेजर्स होते हैं उसमें लाइबिलिटी रजिस्टर में जाकर पे आउटस्टैंडिंग डिमांड्स में आपको पता लग जाएगा। लॉगिन करके एक बार जरूर चेक कर ले, ठीक है, कि कोई आउटस्टैंडिंग डिमांड तो नहीं है। उसके अलावा बीस इक्कीस के भी काफ़ी सारे नोटिस जारी किए गए हैं, तो आप भी एक बार जीएसटी पोर्टल पर लॉगिन करके व्यू एडिशनल नोटिस में जाकर चेक कर लें, कोई नोटिस तो जारी नहीं किया गया है, ठीक है। नोटिस के रिगार्डिंग यहाँ पर कोई एडवाइजरी नहीं आई है, लेकिन जीएसटी पोर्टल पर एक फैसिलिटी होना जरूरी था कि आ, कोई भी पर्सन लॉगिन करता तो उसको पॉपअप करता कि आपका यहाँ पर नोटिस आया हुआ है। फ्रंट में यहाँ पर इतने सारे ऑप्शंस आते हैं, वहाँ पर ही नोटिस का ऑप्शन डाल देते, कोई पर्सन क्लिक करके चेक कर देता, लेकिन उन्होंने स्पेसिफिक किया हुआ है उसको यूजर सर्विस में जाकर व्यू एडिशनल नोटिस में जाकर भी आपको देखना होता है। दूसरी यहाँ पर जो ब्लॉकिंग की गई है ये इनवॉइसिंग वालों के लिए कर दी गई है। पहले इन्होंने सौ करोड़ रुपए तक के टर्नओवर वालों के लिए किया था, सौ करोड़ या जो टर्नओवर इससे अबव थी उसमें यहाँ पर इन्होंने ब्लॉकिंग कर दी थी कि तीस दिन के बाद आप इसको जनरेट नहीं कर पाएंगे invoice को। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखें, जीएसटी में गुड्स के केस में भी और जीएसटी में सर्विस के केस में भी, दोनों केस में जो है स्पेसिफाइड TIME LIMIT होती है कि आपको एक पर्टिकुलर इतने पीरियड के अंदर अंदर आपको invoice जनरेट करना होता है, और वो पर्सन्स जिसके ऊपर ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल है वो नॉर्मल invoice नहीं बना सकता। तो आपको जीएसटी में सेक्शंस को, रूल्स को भी फॉलो करना है। यहाँ पर ठीक है, ये जीएसटी पोर्टल आपको अलाउड कर रहा है कि आप जो है पर्टिकुलर टाइम पीरियड बाद बनाते हैं, जैसे कोई एक महीने बाद, दो महीने बाद, पाँच महीने बाद, छः महीने बाद, एक साल बाद आप बना रहे हैं, तो अभी तो ये जीएसटी पोर्टल आपको अलाउड कर रहा है, लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर जो है टर्नओवर को कम किया जा रहा है। अभी कह रहे हैं कि यहाँ पर इन्होंने चेंज कर दिया एक अप्रैल 2025 के बाद, therefore from first April 2025 tax payer with an aggregate annual turnover of 10 crore, जिनकी 10 करोड़ या फिर उससे ज़्यादा की टर्नओवर होगी, उन्हें जो है जीएसटी पोर्टल अलाउड नहीं करेगा invoice बनाने के लिए। 30 दिन से पुराने जो भी invoice हैं वो आप नहीं बना पाएंगे। अगली बार ये एडवाइजरी लाएंगे, धीरे धीरे करके ये इसको 5 करोड़ कर देंगे और जीएसटी में इनवॉइसिंग की लिमिट जो है 5 करोड़ ही है कि 5 करोड़ से अबोव अगर टर्नओवर चली जाती है तो उस केस में मैंडेटरी हो जाता है, लेकिन वो लास्ट ईयर की देखी जाती है कि लास्ट किसी भी ईयर्स में आपकी टर्नओवर 5 करोड़ से अबोव चली गई तो मैंडेटरी हो गया, तो अगली बार ये 5 करोड़ भी लेके आ जाएंगे। तो आप यहाँ पर ये जो भी, जिस भी, किसी भी सॉफ्टवेयर के थ्रू आप अगर आप बना रहे हैं तो आप उसमें ये जो है अभी से ही सेटिंग्स एनेबल कर लें कि जब भी आप INVOICE क्रिएट करें या क्रेडिट नोट्स क्रिएट करें या डॉक्यूमेंट कोई भी क्रिएट कर रहे हो तो उसमें से ऑटोमेटिकली वो आई I R N के थ्रू ही जनरेट हो। मतलब उसका जो है ई इनवॉइसिंग तुरंत के तुरंत जनरेट हो जाए, आपको बाद में जनरेट करने की रिक्वायरमेंट ना आए। ठीक है? This restriction would apply to the old documents restriction invoice credit note debit note सबके ऊपर अप्लाइड होगी। For example if an invoice is dated first of April 2025 it can not be reported after thirtieth April तो ये तीस दिन का टाइम दिया इन्होंने। Validation built into the GST registration portal जो I R P का पोर्टल है, उसी से ही सॉफ्टवेयर भी लिंक होते हैं। Would disallowed the user for reporting the invoice from 30 day window. Hence, it is essential for taxpayer to ensure that they report the invoice within 30 days. अब ये कह रहे हैं कि रिपोर्ट करें, लेकिन ये एक एडवाइजरी है। तो एडवाइजरी जो है कभी भी ओवर रूल नहीं करेगी आपके सेक्शन को। अगर कल को यहाँ पर स्क्रूटनी में केस लगता है और वहाँ पर ये चीज़ चेक कर ली जाती है कि आपने जो है करेक्ट INVOICE जनरेट नहीं किया, तो फिर पेनल्टी प्रोविजंस भी अराइज हो सकते हैं। तो बेटर है कि आप जो है सेक्शन को भी फॉलो करें। सेक्शन 31 के अकॉर्डिंग सेक्शन 12 है, सेक्शन 13 है, उसमें सबके time of supply, place of supply, उसके अलावा अदर रूल्स भी मेंशन है जहाँ पर आपको ये बताया गया है कि इतने पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर अंदर आपको सर्विसेज के अंदर इतने दिन में करने हैं, गुड्स के इतने दिन में आपको जनरेट करना है। काफ़ी कुछ सेम डे भी करने की रिक्वायरमेंट आ जाती है। It is further clarified that there would be no such reporting restriction on tax payer जो 10 करोड़ या उससे कम वाले हैं, मतलब 5 करोड़ और 10 करोड़ के बीच वाले, ठीक है, क्योंकि 5 से कम में तो इनवॉइसिंग अभी एप्लीकेबल नहीं है, हो सकता है फ्यूचर में वो भी अनेबल हो जाए। तो प्रोवाइड सफिशिएंट टाइम ये कह रहे हैं कि आपको कंप्लायंस करने के लिए अभी से ही, ताकि आप ये जो भी पर्सन है जो इस कैटेगरी में कवर हो रहे हैं तो ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2025 से यहाँ पर एनेबल कर देंगे। क्योंकि एक एडवाइजरी है यहाँ पर जो है, क्योंकि इनवॉइसिंग के जो प्रोविजंस है वो भी सेक्शन में प्रॉपरली मेंशन किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस चीज़ का ध्यान रखें, इन दोनों एडवाइजरी को प्रॉपरली ध्यान रखते हुए आप जो है अपने वर्क को मैनेज करें। दूसरा, यहाँ पर अभी रिसेंटली मैंने काफ़ी सारे जीएसटी के वीडियोज अपलोड किए हैं, एक बार आप चेक कर लीजिए ज़रूर। यहाँ पर जो है एक रिसेंट वीडियो था G S T R one three भी फाइल करना इस बार काफ़ी क्रूशियल है इस महीने की G S T R one three B, जो कि अक्टूबर वाली आप नवंबर में फाइल करेंगे। जो भी आपके एडजस्टमेंट अमेंडमेंट्स आपको करनी है फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए, उनके पास उनका आपके पास यहाँ पर लास्ट चांस है। और जो भी आप एडजस्टमेंट यहाँ पर करेंगे उसको एनुअल रिटर्न फाइल करके जरूर फाइल कर दीजिएगा ताकि वो प्रॉपरली मैच हो जाए। इसके अलावा यहाँ पर D R C zero three A one hundred twenty eight A कैसे यूज करना है, न्यू जो भी जजमेंट्स आए हुए हैं फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के नोटिस के कैसे आप रिप्लाई करें, उनके ड्राफ्ट फॉर्मेट सब कुछ यहाँ पर दिए गए हैं। वीडियो के लिंक में यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिए गए हैं, आप उनके अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग ड्राफ्ट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल पर्पज फुल एजुकेशन सब्सक्राइब करें, करें, वीडियो देखें और आगे शेयर जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.